आज मैं आपसे बहुत ही मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बच्चों का टिफ़िन हो या शाम की हल्की फुल्की भूख हो, सभी के लिए परफेक्ट नाश्ता है ये। और हमने इसे सिर्फ घर में रखे हुए दो सामान से बनाया है जो आपके घर में इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही कुरकुरा नाश्ता हमने बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमने क्या करना है, एक पैन या फिर जो भी कढ़ाई वगैरह आप लेना चाहें बर्तन, उसमें मैंने टू थर्ड कप पानी ऐड किया है, टू थर्ड कप पानी ऐड किया है। और इसमें इसी मेजर से आप बाकी चीज़ें भी लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा हम नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने इसमें एक चम्मच से थोड़ा सा कम नमक ऐड किया है और एक चम्मच ही हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे, जिससे हमारे नाश्ते में अच्छा सा क्रिस्पी बनाएगा। अब जब नमक इसमें अच्छे से घुल जाएगा और इसमें पानी में हमारा अच्छे से बॉयल आने लगेगा तो हम क्या करेंगे, टू थर्ड कप ही हमने सूजी लेनी है। देखिए वन का पूरा कप है, हमने टू थर्ड कप सूजी इसके अंदर ली है। अब क्या करेंगे, फटाफट लो फ्लेम कर देंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, पानी के साथ सूजी को पका लेंगे। और फटाफट से हमने स्पैचुला की हेल्प से इसे दबाते हुए सेट कर लेना है ताकि इसके अंदर लम्स ना पड़े। ये देखिए इस तरीके से आप स्पैचुला ले लीजिएगा और अच्छे से फटाफट फटाफट इसको दबाइएगा तो इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे। तो देखिए इसे एक मिनट के अंदर ही आपकी सूजी पक जाएगी ये। और अब हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, चार से पाँच मिनट के लिए। और तब तक हम दूसरा स्टेप देखते हैं। दूसरे स्टेप में देखिए मैंने यहाँ पे तीन आलू लिए हैं जो बहुत छोटे साइज़ के हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं। अगर आपके आलू बड़े हैं तो आप दो भी ले सकते हैं। और मैंने इन्हें बॉईल कर लिया है पहले से ही। और अब हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे, उसके अंदर कद्दूकस की हेल्प से हमने ये आलू जो है तीनों वो कद्दूकस कर लेने हैं। आप इसे मैश भी कर सकते हैं, लेकिन मैश में थोड़े थोड़े जो गुठलियाँ होती हैं वो आती हैं। कद्दूकस करेंगे तो ये इवनली मैश्ड हो जाएंगे आपके। अब हम क्या करेंगे, हमारी सूजी भी ऑलमोस्ट ठंडी हो चुकी है, वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। बिल्कुल ठंडी नहीं लेनी है हमने सूजी, हमने इतनी लेनी है कि बस हम हाथ डाल के आलू और सूजी को मिक्स कर सकें। बहुत गर्म नहीं होनी चाहिए और बिल्कुल ठंडी भी नहीं होनी चाहिए। तो देखिए इसको अच्छे से इस तरीके से, जैसे हम आटा मिलाते हैं ना, मिक्स करते हैं आटे को, इसी तरीके से हम इसको गूंदेंगे आटे की तरह मिक्स करने के बाद। और इसे अच्छे से नीट कर लेना है। इसे गूंदते हुए हमने एक डो की फॉर्म में इसको बना लेना है। देखिए अभी ये थोड़ा गर्म है, लेकिन फिर भी हम इसे मिक्स कर रहे हैं ताकि गरम-गरम में आराम से मिक्स हो जाएगी। और अच्छे से इसको हमने आटे की तरह गूंदते रहना है। इसको बिल्कुल सॉफ्ट हमने और बिल्कुल स्मूथ इसका डो हमने तैयार कर लेना है। इसको आप अपना डो अच्छे से बनाएंगे तो ही आपका नाश्ता अच्छे से बन पाएगा। अगर डो अच्छा नहीं बनेगा तो नाश्ते में क्रैक्स आएंगे आपके और अच्छे से वो शेप में नहीं आ पाएगा। तो देखिए अच्छे से इसका डो बन जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हम एक चम्मच के आसपास ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। ये मिर्च मसाला आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा चम्मच के आसपास हम ऐड करेंगे ब्लैक पेपर पाउडर।
और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया के पत्ते कट कर लिए हैं, वो भी यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी। आप यहाँ पे इस जगह पे हरी मिर्च काट कर ऐड करना चाहें तो आप वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तीखा भी अपने हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। ये कसूरी मेथी मैंने एक चम्मच के आसपास ऐड की है। आप चाहें तो इसे ऐड भी कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, मगर इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है हमारे नाश्ते के अंदर। अब हम इन सारी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले हमारे जो बाकी डो है उसके अंदर मिक्स हो जाएं और हमारे नाश्ते में बहुत अच्छा सा एक लुक भी आएगा इससे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब थोड़ा सा हम क्या करेंगे, ऑयल लेंगे, क्योंकि हमने इसको अब अच्छे से फिनिशिंग देनी है तो थोड़ा सा ऑयल लेंगे ताकि ये हमारे हाथ पे चिपके ना। तो इसे ऑयल डालने के बाद अच्छे से हम आटे की तरह एक बार और मसल लेंगे, जिस तरीके से हम आटा मसलते हैं। और उस तरी उसके बाद हमने इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए फॉर्म में आ चुका है आटे की। अब इसके इक्वली हमने इस तरीके से दो पार्ट डिवाइड कर लेने हैं और अच्छे से इसे गोल गोल हमने पेड़े की तरह घुमा लेना है, पेड़े की तरह बना लेना है। अब कोई भी रोलिंग बोर्ड पे आप थोड़ा सा ऑयल लगाइए सरफेस पे और थोड़ा सा हथेली की हेल्प से इसे बड़ा कर लीजिए। फिर कोई भी स्पैचुला आप ले लीजिएगा और इससे आराम से ही बड़ा हो जाएगा। इसे रोटी से एक इंच कम से कम आपने मोटा रखना है। ये देखिए इस तरीके से स्पैचुला से बहुत, क्योंकि ये बिल्कुल ठंडा नहीं है तो ये बहुत ईजिली स्पैचुला की हेल्प से बड़ा हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से आप स्पैचुला की हेल्प से इसे बड़ा कर लीजिएगा। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके जो ये साइड्स हैं इनको हम कट कर देंगे, क्योंकि हमने अब इसे शेप देना है तो इसको हम कट करेंगे पहले। ये देखिए इस तरीके से यहाँ से भी कट कर देंगे और इस साइड से भी हम इसे कट कर देंगे। और जो ये एक्स्ट्रा कटिंग वाला पार्ट है इसको हम इस पे से अलग कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए बहुत आराम से उठ जाएगा ये, क्योंकि हमने सरफेस पे थोड़ा सा ऑयल लगा लिया था तो ये चिपकेगा नहीं। अब हम बीच में से कट लगाएंगे और फिर जितने पतले या मोटे आप बनाना चाहते हो उस हिसाब से आप इसमें इस तरीके से कट कर लीजिए इसको। ये देखिए इसमें मेरे तकरीबन छः पीसेस बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है ये। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब आप इसे दूसरे शेप में बनाना चाहते हैं तो मैं दूसरा शेप भी आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से इस कॉर्नर से लेके इस कॉर्नर तक एक कट लगाएंगे, फिर दूसरा भी सेम कट लगाएंगे। इस तरीके से बीच से नीचे की ओर एक कट लगा देंगे, आपको दिख रहा होगा, और फिर इस तरीके से कट लगा देंगे तो ये हमारे ट्रायंगल शेप में बन जाएंगे। ये भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए आप इसे कतली के शेप में भी काट सकते हैं, आप इसे रेक्टेंगल शेप में भी काट सकते हैं, आप इसे ट्रायंगल शेप में भी काट सकते हैं। जिस जो शेप आपको पसंद हो उस तरीके से आप इसे कट कर लीजिएगा। देखिए मेरी टू थर्ड सूजी थी और कितना सारा नाश्ता मैंने इसमें बना के तैयार किया है। ये वाले भी देख लीजिए और जो हमारे ये ट्रायंगल वाले हैं ये भी देख लीजिए। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने की तरफ। फ्राई करने के लिए हमने क्या करना है, हमने एक पैन में तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है। हमने लो फ्लेम वाला तेल नहीं यूज़ करना, अच्छे से हॉट ऑयल लेना है और इसमें हमने वन बाय वन करके हमारे जो पीसेस हैं वो ऐड कर देने हैं। एक बार में जितने पीसेस आए उतने ही ऐड कीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा ताकि अच्छे से वो सिक पाएँ। और फिर हम जब एक साइड से ये हमारे थोड़े से पक जाएंगे तो हम इसे स्पैचुला की हेल्प से जो भी चीज़ है उससे हम इसे पलट देंगे और पलट के दो दो तीन तीन मिनट बाद हम इसे अच्छे से सेकेंगे। ये देखिए इन्हें पलट देंगे हम। ये देखिए अगर ये चिपक चिपक रहे हैं तो भी ये हट जाएंगे, क्योंकि सूजी जब क्रिस्पी होगी तो वो अपने आप ही उधर से छूट जाएगा दूसरे वाले से। तो इस तरीके से आप वन बाय वन करके पलट दीजिए और जब तक अच्छा सा कलर ना आए तब तक आप इसे फ्राई कर लीजिए। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सा कलर हमारे नाश्ते पे आ चुका है और बहुत ही क्रिस्पी ये बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरीके से हम बाकी का जो नाश्ता है वो भी फ्राई कर लेंगे। और देखिए इस इसी तरीके से हमने ये वाला बैच भी फ्राई कर लिया है, इसे भी हम बाहर निकाल लेंगे। सारा हम नाश्ता इसी तरीके से फ्राई करेंगे। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आने वाले जो वीडियो के नोटिफिकेशन हैं वो आप तक पहुंच सकें। तो देखिए फाइनली हमने सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए वन बाय वन करके मैं आपको दिखा देती हूँ। मज़ेदार सा नाश्ता आपके लिए बनकर तैयार हो चुका है। आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और जो घर में सामान है उसी से हम बनाकर इसे तैयार कर लेते हैं। तो देखिए वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक एंड शेयर बिल्कुल करना मत भूलिएगा। और देखिए एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बहुत ही क्रंची हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही क्रिस्पी है। और मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ, बाहर से ही आपका क्रिस्पी है और अंदर से बहुत सॉफ्ट है। तो इसमें आपको हर चीज़ का मज़ा आएगा, पकौड़ों का, आप पूरी का, कचौरी का, हर चीज़ का आपको इसमें मज़ा आएगा। तो मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।